आपने उद्धव ठाकरे जी का जिक्र किया, वो तो मीडिया के अंदर कह रहे हैं कि देवेंद्र फडणवीस जी ने मुझे कमिटमेंट दिया था कि मेरे बेटे को वो सीएम के रूप में ग्रूम करेंगे। ऐसा ये सच है कि
देखिए क्या होता है ना कि आदमी जब बौखलाता है ना तो उसको आभास होता है, अलग अलग प्रकार से उसको चीज़ें दिखाई पड़ती है, उस प्रकार से उनकी परिस्थितियां हो गई है। एक हेल्यूसिनेशन कहते हैं ना, ऐसा हेल्यूसिनेशन हो रहा है उनको।
जी।
तो पाँच साल क्यों नहीं कही ये बात उन्होंने? आज पाँच साल बाद कहते हैं, कभी कहते थे होम मिनिस्टर साहब ने मुझे वर्ड दिया है, अब कहते हैं देवेंद्र फडणवीस। एक बार वो तय तो कर ले। देखिए एक बात मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि सच बोलने के लिए विचार नहीं करना पड़ता और झूठ बोलने के लिए बहुत सोचना पड़ता है, और झूठ बाहर आता ही है। और एक झूठ को छुपाने के लिए जब आप दस झूठ बोलते हो उसमें से आठ झूठ बाहर निकल जाते। ऐसी उनकी अवस्था है। अब उनके झूठ पे से पर्दाफाश हो रहा है। हाँ, ये बात मैं पक्का कहता हूँ कि मैंने उनको ये ज़रूर कहा था कि उद्धव जी आखिर आप पार्टी तो अपने बेटे को सौंपने वाले हो, तो कम से कम उसको चुनाव लड़ाओ।
चुनाव लड़ो आपने कहा।
हाँ, कम से कम चुनाव लड़ाओ, ताकि देखिए जो चुनाव लड़ते नहीं है ना उनको वास्तविकता पता नहीं होती है, तो कम से कम उसको तो वास्तविकता समझे, ये मैंने ज़रूर कहा था।
स्वाभाविक।
बाकी मेरा दिमाग ठिकाने पे है, इसलिए मैं ऐसी बात नहीं कहता कि मैं आपके बेटे को मुख्यमंत्री बनाऊंगा।
पर वो तो ऐसे शब्द कहने लग गए, निकम्मा जैसे शब्दों का प्रयोग आपके लिए कर रहे हैं। क्या ये डेस्परेशन है क्योंकि वो सत्ता से बाहर हो गए और आपने चुनाव लड़ने की बात की, उद्धव ठाकरे जी ने खुद ने भी चुनाव नहीं लड़ा है, तो आपने क्लियर कहा था कि सिर्फ चुनाव लड़ने की बात की गई थी, आपने कोई ऐसा कमिटमेंट नहीं किया, उद्धव ठाकरे झूठ बोल रहे हैं।
निराशा भी है, हताशा भी है, और निराशा और हताशा के कारण गुस्सा भी है, और कोई रास्ता दिख नहीं रहा है, हार सामने दिख रही है, बड़ी बड़ी बातें की कोई साथ देने को तैयार नहीं है।
जी।
ये सारी चीज़ों का गुस्सा हमारे ऊपर निकालते हैं और बहुत गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। धीरे धीरे उनको कद्दावर नेता बोलना ये भी हमारी गलती होगी, ऐसा उनके भाषण सुनकर आज लगता है। कोई गली का नेता भी जिस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल नहीं करता वो करते हैं। मैंने उनको इतना ही कहा कि मैं भी नागपुर से आता हूँ, उनसे ज़्यादा भयानक शब्द भी मुझे पता है और भाषा भी मुझे आती है, लेकिन मैं कद्दावर नेता हूँ, इसलिए मैं जवाब नहीं देता, वरना जवाब देना बहुत आसान है।
देवेंद्र जी, आप क्योंकि ज़मीन से उठे हुए व्यक्ति हैं, मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि कल मैं उद्धव जी के भाषण को सुन रहा था, उन्होंने ये तक बोल दिया कि अगर नरेंद्र मोदी के हाथ में देश को दे दिया तो देश भयावह स्थिति के अंदर चले जाएगा।
नरेंद्र मोदी जी के हाथ में देश दिया तो केवल भ्रष्टाचारियों के लिए भयावह स्थिति तैयार होगी। देश तो आगे जाएगा, देश विकास करेगा।